दोस्तों tecno ने अपना लेटेस्ट फ़ोन लॉन्च कर दिया इंडिया के अंदर, tecno का Spark Go 2024। तो दोस्तों 2024 मॉडल जो है स्पार्क गो का आ चुका है इस वीडियो में। इसकी Unboxing करके मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो फीचर्स मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं और आपके लिए फ़ोन कैसा रहेगा कैसा नहीं। तो अगर आप एक जो है दोस्तों अपने लिए काफ़ी सस्ता फ़ोन खरीदने की सोच रहे हैं, कम बजट के अंदर बढ़िया फीचर्स वाला, तो जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। tecno का ये Spark Go 2024 आपको काफ़ी कम प्राइस में मिलता है। बॉक्स इसका कुछ इस तरीके से ब्लू कलर में दिया गया है। और देख लेते हैं पीछे की तरफ आपको ये सारी स्पेसिफिकेशंस मिल जाती हैं बैक साइड पर। बात करें दोस्तों इसके प्राइस के बारे में तो देखिए बॉक्स पे तो रेट ज़्यादा ही मिलता है आपको, लेकिन ये मिल जाएगा साढ़े छः हज़ार के आसपास आपको। तो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास आपको ये अमेज़न पर मिल जाएगा। चलिए अब देखते हैं बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो कैसे दिए गए हैं इसके साथ। तो जैसे ही आप इसको अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर। इसके बाद जो है कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से, एक सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर दिया गया है कुछ इस तरीके से, टाइप सी केबल मिल जाती है जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, ये चीज़ बढ़िया टाइप सी केबल है। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि एक टेन what का चार्जर है। तो चार्जर आपको ज़्यादा फास्ट तो नहीं दिया गया है, लेकिन प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो ठीक ठाक मिल जाता है दस वॉट का। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको मिलते हैं tecno के Spark Go 2024 के साथ। चलिए देखते हैं दोस्तों अब इसका डिज़ाइन कैसा है। वैसे बॉक्स के जो कंटेंट्स है प्राइस के हिसाब से फिर भी आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, क्योंकि चार्जर जो है इस रेंज में दस वाट का ही देखने को मिलते हैं सभी फ़ोन्स के साथ। और इस बजट में तो आजकल फ़ोन्स भी बहुत ही कम लॉन्च होते हैं, तो ये चीज़ फिर भी ठीक है। चलिए बात करते हैं अब दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। आपको इनमें डिज़ाइन जो है वो कैसा मिलता है, देखने में कैसा लगता है। तो दोस्तों आपको जो डिज़ाइन मिलता है इसके अंदर Spark Go 2024 के अंदर कुछ इस तरीके से जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी पैटर्न है और आईफोन के तरीके से उसी डिज़ाइन में जो है कैमरे दिए गए हैं। दो कैमरे हैं, तीसरे में फ्लैश लाइट है। नीचे की तरफ आपको जो है tecno की ब्रांडिंग मिल जाती है। बैक पैनल पूरा फ्लैट है इसका और जो है डिज़ाइन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मैट फिनिश में डिज़ाइन मिलता है तो एकदम स्क्रैचेस वगैरह की प्रॉब्लम, फिंगरप्रिंट वगैरह की, उंगलियों के निशान वैसी सी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। कंप्लीट डिज़ाइन दोस्तों मैं आपको इसका दिखा देता हूँ। कुछ इस तरीके से आपको पैटर्न मिलता है। लाइट में जब आप इसको कुछ इस तरीके से मूव करेंगे तो आपको ऐसे कलर्स देखने को मिलते हैं इसके बैक पैनल पर। तो दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है और लुक वाइज भी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इन हैंड फील भी इसकी काफ़ी अच्छी है, मतलब देखने में मतलब लगता है काफ़ी प्रीमियम फ़ोन है, लगता ही नहीं बिल्कुल भी मतलब इसका प्राइस इतना कम है, साढ़े छः हज़ार के आसपास। तो वो चीज़ इसके अंदर आपको जो है देखने को मिलती है दोस्तों। तो डिज़ाइन को लेकर लुक वाइज भी और क्वालिटी में भी मुझे तो ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, काफ़ी अच्छा लगा। और अगर आपने इस पर कवर लगा दिया ना, मतलब पूरा कवर हो जाए जिससे सिर्फ कैमरे ही कैमरे दिखें तो, तो बैक साइड से बिल्कुल आईफोन ही लगने वाला ही है। तो अगर आपको शॉप टाइप का मतलब फ़ोन चाहिए कम बजट में आईफोन के मज़े, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको डिज़ाइन इसका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए इसको ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले मिलती है ना वो कैसे मिलती है, कलर्स वगैरह कैसे हैं इसके डिस्प्ले के, ब्राइटनेस वगैरह कैसी दी गई है। बाकी इसके अंदर दोस्तों आपको I P S H D plus display मिलती है, तो full H D plus display तो इसके अंदर आपको नहीं दी गई दोस्तों, क्योंकि प्राइस भी इतना कम है तो कोई शिकायत की बात नहीं है। बाकी कलर्स वगैरह आपको अच्छे मिल जाएँ तो वो चीज़ ही बढ़िया रहेगी। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है कलर्स वगैरह को लेकर, ब्राइटनेस को लेकर और डिज़ाइन कैसा है मैं आपको दिखा देता हूँ उसको जल्दी से सेटअप करके। इसके अलावा दोस्तों एच डी प्लस डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिलती है।
और जो है फीचर्स वगैरह कैसे हैं डिस्प्ले के उसको भी देख लेते हैं। तो सेटअप हो चुका है हमारा जो है स्पार्क गो 2024। यूज़र इंटरफेस इस तरीके से दिया गया है, आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। तो चलाने में तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले में जो है रिफ्रेश रेट भी ज़्यादा मिलता है, मतलब इस बजट इस बजट के अंदर जो है मतलब दस हज़ार के बजट में भी आपको सभी फ़ोन्स में ज़्यादातर जो है सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं है। इसके अंदर आपको दोस्तों डिस्प्ले में नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। स्मूथनेस जो है इसको यूज़ करने की वो आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है tecno के अंदर। स्पार्क गो 2024 के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, वो भी इतने कम बजट में, तो ये चीज़ तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। बाकी आजकल जो है आईफोन भी जो आ रहे हैं अस्सी हज़ार के, वो भी आपको आईफोन 14 15 उनके अंदर भी जो है रिफ्रेश रेट ज़्यादा देखने को नहीं मिलता, सिक्सटी हर्ट्ज़ ही मिलता है अस्सी हज़ार में भी। तो वो चीज़ भी है जो है आपको इसके अंदर काफ़ी कम प्राइस में देखने को मिल जाती है, जो आईफोन में भी नहीं है। बाकी कोई कंपैरिजन तो नहीं है, लेकिन रिफ्रेश रेट फिर भी इसमें ज़्यादा ही आईफोन से। डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी अच्छा है, पंच होल कैमरे वाला। डिस्प्ले के जो कलर्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं और दोस्तों ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। पंच होल कैमरे के साथ साथ इसके अंदर आपको आईफोन वाला डायनेमिक आइलैंड वाला फीचर भी मिल जाता है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो नोटिफिकेशन वगैरह इसी पंच होल कैमरे के अंदर देखने को मिलेगी। जब आप इसको चार्जिंग पे लगाएंगे तो जो है इसी के अंदर आपको एनिमेशन देखने को मिलेगी, कॉल आने की, चार्जिंग स्टेटस को लेकर। तो ये सारी चीज़ आपको इसी पंच होल कैमरे में देखने को मिलती हैं, जैसा आपको रियलमी के फ़ोन्स में आजकल देखने को मिलता है और जो है इन्फिनिक्स के अंदर भी, तो वो चीज़ आपको इसमें भी देखने को मिल जाएगी। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। लेफ्ट साइड पर जो है सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं इसके अंदर आप, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। नीचे की तरफ आपको charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन है। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है स्पीकर दिया गया है दोस्तों कुछ इस तरीके से। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो रैम और स्टोरेज मिलती है उसके बारे में बात करें तो छः जी बी रैम मिलती है, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, six G B RAM sixty four G B storage आपको मिलती है। तो सिक्सटी फोर जी बी दोस्तों स्टोरेज आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, चौंसठ जी बी और जो है दस जी बी के आसपास पहले से ही यूज्ड है इसके अंदर। तो चौवन जी बी के आसपास जो है इसके अंदर आपको फ्री स्टोरेज मिल जाएगी। मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से जो आपको फ्री स्टोरेज देखने को मिलती है इसके अंदर। तो दोस्तों स्टोरेज काफ़ी ज़्यादा फ्री है और रेट के हिसाब से देखा जाए तो वो भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तीन G B by default RAM है, तीन जी बी जो है दोस्तों आप जो है एक्सपेंड कर सकते हैं, वर्चुअल रैम मिल जाती है। तो दोस्तों छः जी बी रैम इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलती है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो एंड्रॉइड का थर्टीन वर्जन दिया गया है, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है। उम्मीद करते हैं अपकमिंग अपडेट्स भी इसके अंदर आपको जल्दी देखने को मिल जाए। वैसे बात करें इसकी परफॉर्मेंस को लेकर, ये चलाने में है कैसा, मतलब लैग टाइप का हो रहा है या फिर हैंग हो रहा है, ऐसी सी प्रॉब्लम है इसके अंदर या फिर नहीं। तो इसको जल्दी से मैं रीस्टार्ट कर देता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है वो कैसे मिलती है। वैसे इसके अंदर आपको यूनिसॉक का Tiger T six zero six processor दिया गया है। दोस्तों मैं आपसे ये कहूँगा प्राइस के हिसाब से इसके अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है वो फिर भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है।
प्रोसेसर इसके अंदर आपको काफ़ी सही दिया गया है इसको रेट को देखते हुए, तो आपको ऐसा नहीं है कि हैंग टाइप का देखने को मिल रहा है, फ़ोन चलाने में बिल्कुल ही स्लो लग रहा है, वैसी सी प्रॉब्लम इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। परफॉर्मेंस वगैरह आपको अच्छी मिल जाती है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको प्रोसेसर अच्छा मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें बैटरी के बारे में तो पाँच हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों कुछ एप्लीकेशंस भी जो है मैं इसके रीस्टार्ट होने के बाद आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, उससे भी आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कैसे सा परफॉर्म करता है। तो रीस्टार्ट टेस्ट में इसने नॉर्मल टाइम लिया, ना बहुत ज़्यादा जल्दी ऑन हुआ ना बहुत ही ज़्यादा लेट हो गया। बाकी ओपन ऑन होने के बाद तो जो है काफ़ी अच्छे से स्मूथली वर्क कर रहा है। रिफ्रेश रेट भी अच्छा है, तो दोस्तों स्मूथनेस आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। ऐप्स ओपनिंग टाइम आप देख सकते हैं काफ़ी जल्दी से ओपन हो रही हैं, तो आपको दिक्कत नहीं होगी। मतलब नॉर्मल यूज़ के अंदर तो बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, और थोड़े बहुत आप हैवी यूज़र है ना तो भी आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो थोड़ा आपको बजट बढ़ाना ही पड़ेगा दोस्तों। थर्टीन एम पी का इसके अंदर आपको मेन कैमरा दिया गया है। परफॉर्मेंस आपको कैमरे की प्राइस के हिसाब से काफ़ी सही मिल जाती है। कलर्स वगैरह जो है काफ़ी अच्छे हैं डिस्प्ले के भी, तो एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा हो जाता है। और दोस्तों फोटोज़ की जो डिटेल्स है वो भी काफ़ी सही है, कलर्स वगैरह भी फोटोज़ के आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है tecno के Spark Go 2024 के अंदर सिर्फ साढ़े छः हज़ार में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको ख़रीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों प्राइस के हिसाब से वैसे फीचर्स देखे जाएँ तो काफ़ी बढ़िया ही है। एक तो डिस्प्ले काफ़ी अच्छी है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है डिस्प्ले की, कलर्स वगैरह सही है, ब्राइटनेस काफ़ी बढ़िया है, पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन है, उसके अंदर आपको एनिमेशंस भी देखने को मिलती हैं आईफोन के तरीके से, डायनेमिक आइलैंड के तरीके से। और दोस्तों इसके अंदर आपको जो रिफ्रेश रेट भी बढ़िया मिल जाता है नाइन्टी हर्ट्ज़। बैक साइड से डिज़ाइन भी अच्छा है, देखने में भी काफ़ी बढ़िया लगता है, कैमरे की परफॉर्मेंस भी सही है, बैटरी भी अच्छी दी गई है, रैम और स्टोरेज भी सही मिल जाती है, डिज़ाइन भी काफ़ी बढ़िया है। तो दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो सारी चीज़ें इसके अंदर आपको क्वालिटी वाइज बढ़िया मिल जाती है, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। तो प्राइस के हिसाब से मुझे तो ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और सबसे बड़ी चीज़ ये मतलब लैग टाइप का नहीं हो रहा, हैंग नहीं हो रहा, तो वही सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कम बजट के अंदर फ़ोन में परफॉर्मेंस जो है नॉर्मल यूज़ में भी हैंग हो जाता है, तो वो चीज़ देखने को नहीं मिलती। काफ़ी बढ़िया से काम कर रहा है, इस वजह से मुझे तो ये काफ़ी पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको ये कैसा लगा कैसा नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको इसका कंपैरिजन देखना है अपने किसी और पसंद के फ़ोन के साथ तो वो चीज़ भी कमेंट कर दिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करिएगा Whatsapp पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।